हेई दोस्तो वेल्कम बेक टूदा नाधर वीडियो दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको Google Paper Lock कैसे किया जाता है या बताने वाला हूँ दोस्तो यहाँ पर मैं आपको ऐसे दो तरीके बताऊंगा जिसकी मदद से आप Google Paper को Lock कर सकते हूँ दोस्तो पहला तरीका तो मैं बिना किसी एप के मदद से आपको Google पे लॉग करके बताने वाला हूँ और दोस्तो दूसरे तरीके में मैं आपको एक एप एप के जरीए इसे लॉग करके बताने वाला हूँ तो दोस्तों चलिए बीना वक्त गवाई इस वीडियो का हम स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम बिना किसी आप के मदद से Google Pay को Lock करने वाले हैं तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है चलिए मैं आपकर बताता हूँ तो 와 automatic यहाँ पर आपके सामने आ जाता है, Simply आपको उसके उपर क्लिक करना है, उब एप लोक को एक्टिव करना पड़ता है, उब एक password set करना होता है, पर आपका app-lock यहाँ पर एक्टिव हो जाता है, इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होता है, simply आपको app lock पर आ जाना होता है यहाँ पर simply आपको क्या करना होता है आपको google paper जाना होता है और यहाँ से उसे lock करना होता है तो चलिए अब यहाँ पर हम google paper को lock कर देते हैं simply दोस्तो google paper हम click करते हैं और उसके बाद यहाँ पर enable passcode verification पर click कर देते हैं दोस्तो जैसे हम यहाँ पर इसे अनेबल पांसकोड वेरिवेशन पर क्लिक कर देते हैं हमारा गूगल पर यहाँ पर लॉक हो जाता है तो दोस्तो चलिए अब हमारे गूगल पर जाते हैं जिसके मदद से आप Google Pay को Lock कर सकते हो, यदि आपके Mobile में App Lock नहीं है, तो Simply आपको क्या करना है दोस्तों, आपको Simply Play Store पे जाना है और यहाँ पर App Lock सर्च करना है, आप यहाँ आप देख सकते हैं, इस App Lock को आपको Download करना है, इस App Lock को आपको Install करना है, और इसे Open कर देना है, दोस्त हम Start कर दियें, Simply आपको क्या करना है, दोस्तों आपको Google Pay पर जाना है, और दोस्तों इसे Lock कर देना है, motionCnah, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको Google Pay पर Lock हो करें तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई वन दे मातरम